हाय दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूं, अगर आप kinemaster में एडिटिंग करते हो तो एडिटिंग करने के समय इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। आप देख सकते हैं स्क्रीन में यह ऐसा लिखा हुआ आता है, exceeds supported number of video layers, ऐसे कुछ लिखाया होता है। तो आज मैं इसी का सोल्यूशन बताने वाला हूं दोस्तों। और इससे पहले अनिल टेक के चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को subscribe करना, बेल आइकन घंटे को प्रेस करना, जिससे आने वाला हर नोटिफिकेशन आपके पास आता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हमें kinemaster ओपन कर लेना है। ओपन हो जाने के बाद यहाँ देख लेते हैं कि मैं पहले से वीडियो कर कर रखा था, इसको मैं दिखा देता हूँ दोस्तों। यहाँ से मैं अपना वीडियो यहाँ से ले लेता हूँ क्योंकि इसमें ही problem आ रहा था, तो इसमें क्लिक कर देता हूँ और इसके बाद यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं
थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है, आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों, स्टार्टिंग में मेरा वीडियो चल रहा था, लेकिन जैसे ही लेयर को बीच से कट किया, इसके बाद इस प्रकार का इंटरफेस आ गया। आप देख सकते हैं जो मेरा वीडियो है जहाँ से मैं कट किया हूँ यहाँ से नहीं चल रहा है, आप देख सकते हैं। और मेरे सामने तरफ जो वीडियो है ये चल रहा है। इसके बाद मेरा वीडियो नहीं चलते, यहाँ से मैं कट किया हूँ, आप देख सकते हैं। इसके बाद मेरा जो लेयर में इस प्रकार का problem आ गया है। तो आज मैं इसी का सोल्यूशन बताने वाला हूँ। नहीं चल रहा है इस वाले लेयर में हम जब क्लिक करते हैं तो इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। आप देख सकते हैं exceeds supported number of video layers ऐसे कुछ लिखा कर आता है। तो आज मैं इसी का सोल्यूशन बताने वाला हूँ। तो kinemaster को मैं बैक कर लेता हूँ। इसके बाद क्या क्या प्रोसेस है इसको मैं कर कर दिखा देता हूँ।
तो सबसे पहले स्टार्टिंग में आ जाते हैं और सेटिंग के ऑप्शन इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इंटरफेस आ जाता है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ लिखाया हुआ है, आप देख सकते हैं डिवाइस कैपेबिलिटी इंफॉर्मेशन लिखाया हुआ है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऊपर तरफ आप देख सकते हैं थ्री डॉट का ऑप्शन है, इस पर हमें क्लिक कर देना है।
अगर आप लेयर मोड पर क्लिक नहीं है तो इसको लेयर मोड पर राइट कर देना है। इसके बाद यहाँ से फिर से बैक हो जाना है दोस्तों। तो सेटिंग पर क्लिक कर देना है हमें। और यहाँ पास आप देख सकते हो कौन से मोबाइल में एडिटिंग कर रहे हो, इस मोबाइल के बारे में लिखाया हुआ है, इसमें आप पढ़ सकते हैं। तो हमें ऊपर तरफ स्क्रॉल कर देना है दोस्तों। यहाँ से हमें ऊपर तरफ स्क्रॉल कर देना है, तो मैं कर देता हूँ यहाँ से ऊपर तरफ स्क्रॉल। तो मैं ऊपर तरफ स्क्रॉल कर दिया हूँ, आप देख सकते हैं दोस्तों ये थोड़ा सा लोडिंग है, देख सकते तो आप देख सकते हैं यहाँ पास लिखाए हुए अनलिमिटेड video layer मोड, तो इसको आपको इनेबल कर देना है दोस्तों। यहाँ से हमें इनेबल कर देना है। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर कंटिन्यू एनीवे लिखाया हुआ है, इसको क्लिक कर देना है। तो मैं क्लिक कर देता हूँ यहाँ से। तो मैं क्लिक कर दिया हूँ, आप देख सकते हैं। तब यहाँ से हमें बैक हो जाना है दोस्तों। तो मैं बैक कर लेता हूँ यहाँ से। तो आप देख सकते हैं मैं बैक करके फिर से आ गया हूँ दोस्तों। इसके बाद हमें इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद मैं चलाकर दिखा देता हूँ क्यों ये पहले अटकता था, अब नहीं हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो मैं इसको आपको चलाकर दिखा देता हूँ यहाँ से किस प्रकार काम कर रहा है। तो आप देख सकते हैं मैं चलाकर दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पास मैं कट किया था, यहीं पास problem हो रहा था, लेकिन अब नहीं हो रहा है। आप देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छा से चल रहा है, बहुत ही अच्छा वर्क किया। तो इसी प्रकार मेरा video अच्छा लगे subscribe जरूर करना दोस्तों, अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा share करना।